नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका D11 teams YouTube channel में। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच होने वाले पहले ओडीआई मैच के बारे में, यानी पहले वनडे मैच के बारे में। देखो दोस्तों, ये वाला मैच खेला जाएगा आर प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो के ग्राउंड के ऊपर और इस वीडियो के अंदर हम इस ग्राउंड की पिच के रिकॉर्ड देखेंगे, दोनों टीमों के प्लेयरों के रिकॉर्ड देखेंगे, ट्रंप खिलाड़ी कौन रह सकता है वो भी जानेंगे और कप्तान वाइस कप्तान कौन बन सकता है वो भी जानेंगे। तो अगर आपको अच्छी टीम बनानी है तो आप इस वीडियो को पूरा याद से देखिएगा, मिस मत कीजिएगा। वहीं देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो प्लीज यार आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो दोस्तों सबसे पहली बात, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले comment में हमारे Telegram का लिंक मिलेगा। या तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लो या फर्स्ट comment चेक कर लो, वहां पे आपको हमारे Telegram का लिंक मिलेगा। आपको उस लिंक पे क्लिक करना है और Telegram चैनल याद से ज्वाइन कर लेना है। टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी ना, Pitch Report हो गया, Playing XI हो गया, टीम्स हो गया, वो सब कुछ आपको बिल्कुल फ्री में Telegram पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो Telegram चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हो। सबसे पहले हम देख लेते हैं आर प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो के ग्राउंड के रिकॉर्ड क्या कहते हैं। देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर अब तक 138 वनडे मैचों में से 79 मैच पहले बैटिंग और अट्ठावन मैच सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। और अगर हम स्कोर पैटर्न की बात करें तो 138 मैचों में से 23 मैचों के अंदर स्कोर 200 से नीचे बना है, तिरपन मैचों में स्कोर 200 से दो सौ उनचास के बीच में बना है, 40 मैचों में स्कोर 250 से दो सौ निन्यानवे के बीच में बना है और 22 मैचों में स्कोर 300 प्लस बना है। अगर हम एवरेज स्कोर की बात करें तो 240 से 250 के बीच आपको एवरेज स्कोर देखने को मिल सकता है। अब देखो दोस्तों, इस ग्राउंड पे खेले गए लास्ट के चार वनडे मैचेस की बात करें ना, तो लास्ट वनडे मैच खेला गया था इसी साल 2024 11 जनवरी को, जिस वो मैच था जिम्बाब्वे और श्रीलंका के बीच। उस मैच में जिम्बाब्वे ने पहले बैटिंग की, छियानवे रन बनाए 10 विकेट पे, श्रीलंका सतानवे रन बना के 8 विकेट से मैच जीत गई। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो 2 विकेट फास्ट बॉलर और 10 विकेट स्पिनर को मिले। उससे पहले इसी साल 2024 को मैच खेला गया था जिम्बाब्वे और श्रीलंका के बीच। उस मैच में जिम्बाब्वे ने पहले बैटिंग करते हुए 208 रन बनाए 10 विकेट पे, श्रीलंका 211 रन बना के 2 विकेट से मैच जीत गई, 9 विकेट फास्ट बॉलर और 8 विकेट स्पिनर को मिले। उससे पहले एशिया कप 2023 का फाइनल मैच खेला गया था 17 सितंबर 2023 को। वो मैच इंडिया और श्रीलंका के बीच खेला गया था और उस मैच में श्रीलंका की टीम 50 रन बना के ऑल आउट हो गई और इंडिया ने इक्यावन रन बना के 10 विकेट से मैच जीत लिया। 10 विकेट फास्ट बॉलर को मिले थे और उस मैच में इंडिया की तरफ से मोहम्मद सिराज ने कमाल का परफॉर्मेंस किया था। आपको याद होगा इस ग्राउंड के ऊपर एशिया कप 2023 के फाइनल का जो मैच खेला गया था उसके अंदर, यानी सिराज का रिकॉर्ड इस ग्राउंड के ऊपर काफी अच्छा आपको देखने को मिल रहा है। उससे पहले बांग्लादेश और इंडिया का मैच खेला गया था। उस मैच में बांग्लादेश ने पहले बैटिंग करते हुए दो रन बनाए आठ विकेट पे। उस मैच में दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो ग्यारह विकेट फास्ट बॉलर और छह विकेट स्पिनर को मिले। अब देखो दोस्तों, अगर आप यहाँ पे लास्ट के चार मैच देखोगे ना तो अभी आप देख सकते हो कि चारों मैचों के अंदर स्कोर ठीक ठाक बना है। उसके अलावा देखो दोस्तों, अगर हम बात करें तो यहाँ पे बत्तीस विकेट फास्ट बॉलर और चौबीस विकेट स्पिनर को मिले हैं। वहीं इंडिया की तरफ से मोहम्मद सिराज ने एक मैच मैच के अंदर इस ग्राउंड के ऊपर श्रीलंका के खिलाफ काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। ये चीज आप नोट कीजिएगा टीम बनाने से पहले, यानी सिराज का परफॉर्मेंस इस ग्राउंड के ऊपर काफी अच्छा देखने को मिल रहा है। अभी टी ट्वेंटी सीरीज के अंदर सिराज थोड़ा फ्लॉप था, अगर ओडीआई सीरीज में सिराज खेलता है तो काफी क्रूशियल रह सकता है, इवन कप्तानी वाइस कप्तानी वाला ऑप्शन रह सकता है ग्रैंड लीग के अंदर। हालांकि रिस्की ऑप्शन जरूर है, हर टीम में आपको सीवीसी नहीं बनाना, लेकिन टीम के अंदर आपको रखना पड़ सकता है। बाकी देखो दोस्तों, पिच को थोड़ा समराइज कर देता हूं। यहाँ पे ना ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट यानी पहाड़ी एरिया है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ की पिच इनिशियली थोड़ा बहुत बैट्समैन को फेवर करती है, लेकिन टाइम के साथ थोड़ा स्लो भी हो सकती है। इन शॉर्ट आप एक बैलेंस पिच मान के चल सकते हो जिसके ऊपर बैट्समैन प्लस बॉलर दोनों आपको क्रूशियल रोल प्ले करते हुए दिख सकते हैं। बाकी देखो दोस्तों, टॉस होने के बाद पिच के रिगार्डिंग कोई भी और इन्फॉर्मेशन आएगी तो वो मैं आपको Telegram के ऊपर प्रोवाइड कर दूंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले comment में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके Telegram यहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। अब देखो दोस्तों, हम देख लेते हैं इंडिया और श्रीलंका के हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में। देखो दोस्तों, वनडे के अंदर दोनों टीमों ने एक सौ छप्पन मैच खेले हैं, जिसमें निन्यानवे मैच टीम इंडिया ने जीते हैं और सत्तावन मैच जीते हैं श्रीलंका के अंदर। ये आपको इंडिया और श्रीलंका के हेड टू हेड रिकॉर्ड देखने को मिल रहे हैं। डेफिनेटली टीम इंडिया का पलड़ा आपको भारी देखने को मिलेगा एज कंपेयर टू श्रीलंका। अब देखो दोस्तों, हम देख लेते हैं टीम इंडिया की आपको क्या Playing XI देखने को मिल सकती है इस मैच के अंदर। देखो यार, Playing XI बताऊं ना उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये होती है पॉसिबल Playing XI. इस Playing XI के अंदर एक दो प्लेयरों का चेंज हो सकता है, इस वजह से आप याद से ना Telegram ज्वाइन कर लो। Telegram पे मैं आपको Pitch Report बताता हूँ, टीम्स बताता हूँ और Playing XI वगैरह सब कुछ बताता हूँ। टीम्स आप फॉलो करो चाहे ना करो, वो आपकी मर्जी रहेगी, लेकिन आपको बहुत सारी और अपडेट मिलती है जिससे आपका फायदा हो सकता है। और Telegram के ऊपर आपको टॉस होने के बाद तीस मिनट होते हैं, उसके अंदर सारी चीजें, सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहले comment में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके Telegram यहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों अगर हम इंडिया की तरफ से बात करें तो शुभमन गिल और रोहित शर्मा ओपनर, तीन नंबर पे आपको विराट कोहली बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं, यानी ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। मिडिल ऑर्डर की अगर हम बात करें तो लोकेश राहुल, ऋषभ पंत, रियान पराग, अक्षर पटेल और वॉशिंगटन सुंदर तक बैटिंग कर सकते हैं। एक चेंज हो सकता है यहाँ पे राहुल और यहाँ पे पंत में से किसी एक को अगर टीम बाहर बिठाएगी तो उसकी जगह श्रेयस अय्यर को मौका दे सकती है। देखने वाली बात रहेगी इस मैच में मौका मिलता है या नहीं मिलता है। उसके बाद बॉलिंग की अगर हम बात करें इंडिया की तरफ से तो मोहम्मद सिराज एक बॉलर, अर्शदीप सिंह दूसरा बॉलर, कुलदीप यादव तीसरा, वॉशिंगटन सुंदर चौथा, अक्षर पटेल आपको पांचवा बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे एक चेंज ये भी हो सकता है कि रियान पराग की जगह शिवम दुबे को भी टीम इंडिया खिला सकती है, यानी यहाँ पे रियान पराग, शिवम दुबे, श्रेयस अय्यर में से कोई आपको एक दो प्लेयर खेलता हुआ दिख सकता है। बाकी मोस्ट प्रोबेबली आपको यही Playing XI देखने को मिलेगी इंडिया की तरफ से।
उसके बाद अगर हम बॉलिंग सीन बात करें तो अर्शदीप सिंह, मोहम्मद सिराज और अक्षर पटेल स्टार्टिंग में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और डेथ के अंदर अर्शदीप सिंह, मोहम्मद सिराज और कुलदीप यादव बॉलिंग कर सकते हैं। कुलदीप यादव आपको मिडिल ओवर के अंदर भी बॉलिंग करते हुए दिखने वाले हैं। बाकी देखो दोस्तों, टॉस होने के बाद अगर इस Playing XI के अंदर किसी भी और प्लेयर का चेंज होता है तो वो मैं आपको Telegram पे अपडेट कर दूं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े और इंडिया के प्लेयरों का रिकॉर्ड देखें, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक अगर आपने स्पोर्ट्सबाजी ऐप को डाउनलोड नहीं किया ना तो डाउनलोड कर लो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले comment में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। देखो दोस्तों, स्पोर्ट्सबाजी के ऊपर आपको टीडीएस नहीं देना, टीडीएस आपका रिफंड हो जाएगा। उसके अलावा स्पोर्ट्सबाजी के ऊपर आप फैंटेसी क्रिकेट, प्रिडिक्टर, लूडो और प्रिडिक्टर लीग खेल सकते हो और आपके लिए कमाल का डिपॉजिट ऑफर है। अगर आप फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते हो, फ्लैट टेन कूपन कोड यूज करते हो ना, तो आपको दस परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। मान लेते हैं फर्स्ट टाइम आपने दस हजार रुपये डिपॉजिट किया और आपने flat ten coupon code use किया तो आपको आपके स्पोर्ट्सबाजी के वॉलेट के अंदर ग्यारह हजार मिलेंगे। उसके अलावा यहाँ पे आपको प्रिडिक्टर लीग के अंदर फ्री में पांच हजार का गिव अवे देखने को भी मिलने वाला है। उसके अलावा देखो दोस्तों, स्पोर्ट्सबाजी के ऊपर आप लाइव मैच देखते देखते दिए हुए स्टेटमेंट के ऊपर यस और नो में अपने ओपिनियन ट्रेड करके पैसे कमा सकते हो। लाइव मैच के अंदर प्रेडिक्टर के अंदर आपको कुछ ऐसी स्टेटमेंट देखने को मिलेगी, उन स्टेटमेंट के ऊपर आपको यस और नो में अपनी ओपिनियन ट्रेड करनी है और आप पैसे कमा सकते हो। जैसे यहाँ पे एक स्टेटमेंट है, Sri Lanka will win the ODI match against India, yes और नो। अगर आपको लगता है जीतेगी तो आप यस पे अपना ओपिनियन ट्रेड कीजिए, अगर आपको लगता है हारेगी तो आप नो पे अपना ओपिनियन ट्रेड कर सकते हो। जो ये रेट है ना, ये चेंज होते रहते हैं, जैसे आपका प्रॉफिट होने लगे ना तब एग्जिट याद से ले लीजिएगा। ऐसे आपको एक और स्टेटमेंट देखने को मिल रही है कि जो टीम पहले बैटिंग करेगी वो पचास ओवर में दो सौ छप्पन या उससे ज्यादा रन बनाएगी, यस और नो का ऑप्शन है। अगर आपको लगता है बनाएगी तो आप यस पे ओपिनियन ट्रेड कीजिए, अगर आपको लगता है नहीं बनाएगी तो आप नो पे ओपिनियन ट्रेड कर सकते हो। ऐसे आपको लाइव मैच के अंदर अलग अलग स्टेटमेंट देखने को मिलती है, उन स्टेटमेंट के ऊपर आप अपनी ओपिनियन ट्रेड करके पैसे कमा सकते हो। तो कमाल की ऐप है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले comment में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, स्पोर्ट्सबाजी ऐप डाउनलोड करो और खेलना स्टार्ट करो। अब देखो दोस्तों, हम देख लेते हैं Team India के प्लेयरों का रिकॉर्ड। Team India की तरफ से सबसे पहला नाम है रोहित शर्मा, राइटी बैट्समैन, बयासी परसेंट लोगों ने अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो नौ सत्तावन बानवे तेईस आठ देखने को मिल सकता है। हेड टू हेड के अंदर पचास मैचों के अंदर अठारह सौ चौसठ रन बनाए श्रीलंका के खिलाफ, छियालीस का एवरेज है। इस ग्राउंड के ऊपर अट्ठाईस का एवरेज है। डिसेंट फॉर्म है, तगड़ा प्लेयर आते मारने की कोशिश करेगा। उसके बाद हमारे पास Team India की तरफ से शुभमन गिल, राइटी बैट्समैन, चौवालीस परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंट फॉर्म की अगर हम बात करें तो उनतालीस चौंतीस तेरह अट्ठावन छियासठ डिसेंट रिसेंट फॉर्म है। हेड टू हेड के अंदर अगर आप देखोगे ना तो श्रीलंका के खिलाफ छह इनिंग में तीन सौ पैंतालीस रन है, सिक्सटी नाइन का एवरेज और इस ग्राउंड के ऊपर पिचहत्तर का एवरेज है। इस ग्राउंड के ऊपर भी एवरेज कमाल का है, हेड टू हेड में भी काफी कमाल का एवरेज है। चौवालीस परसेंट लोगों ने अपनी टीम में सेलेक्ट किया है, तो आप टीम में रख सकते हो, रिस्क लो तो सीवीसी बना सकते हो ग्रैंड लीग की एक आधी टीम के अंदर। उसके बाद हमारे पास Team India की तरफ से सबसे बड़ा player Virat Kohli, righty batsman, 89 percent selection है। रिसेंट फॉर्म की अगर हम बात करें तो छिहत्तर नौ जीरो सैंतीस चौबीस रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो। हेड टू हेड के अंदर तिरसठ का एवरेज है, इस ग्राउंड के ऊपर एक सौ सात का एवरेज है, दस इनिंग में छह सौ चौसठ रन बनाए हैं। यानी विराट कोहली भी आपके लिए इस मैच में क्रूशियल रहने वाला है और ये प्लेयर आपके लिए सेफ कप्तानी और वाइस कप्तानी का ऑप्शन भी आपको देखने को मिलने वाला है।
उसके बाद हमारे पास टीम इंडिया की तरफ से लोकेश राहुल, राइटी बैट्समैन, इक्यासी परसेंट सिलेक्शन है, रिसेंट फॉर्म है पचपन पांच उनतीस पच्चीस अट्ठाईस, डिसेंट रिसेंट फॉर्म है, हेड टू हेड में उनतालीस का एवरेज है, इस ग्राउंड के ऊपर चार मैचों में एक सौ छिहत्तर रन उनसठ का एवरेज है। इस प्लेयर का रिकॉर्ड भी आपको आउटस्टैंडिंग देखने को मिल रहा है। यानी टीम इंडिया के टॉप ऑर्डर के जो चार प्लेयर ना, रोहित शर्मा, शुभमन गिल, विराट कोहली और केएल राहुल, इन चारों का रिकॉर्ड आपको अच्छा देखने को मिल रहा है। अगर एक चेंज हो सकता है, अगर बाई चांस पंत को टीम बाहर बिठाती है, रेस्ट देती है और लोकेश राहुल की जगह श्रेयस अय्यर अगर खेलते हैं तो फिर श्रेयस अय्यर चार नंबर पे बैटिंग करने आएंगे। उस केस के अंदर वो प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग में डिफरेंशियल रह सकता है, ये चीज ध्यान रखना। उसके बाद हमारे पास इंडिया की तरफ से Rishabh Pant, lefty batsman, wicket keeper है, रिसेंट फॉर्म दो उनचास जीरो चार पंद्रह छत्तीस बीस अठारह बयालीस रिसेंट फॉर्म है, हेड टू हेड के अंदर चार का एवरेज है, इस ग्राउंड पे कोई मैच नहीं खेला, पंद्रह परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन अगर ऋषभ पंत विकेट कीपिंग करेगा तो इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद इंडिया की तरफ से Riyan Parag, righty batsman, leg break spinner है, वनडे के अंदर अभी तक इस प्लेयर ने डेब्यू नहीं किया, इस मैच में डेब्यू कर सकता है। और अगर बाई चांस रियान पराग ना खेले तो इसकी जगह शिवम दुबे खेल सकता है, जो कि एक क्रूशियल रोल प्ले कर सकता है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है, या फिर यहाँ पे श्रेयस अय्यर भी खेल सकता है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, अगर रियान पराग खेलेगा ना तो right arm leg break spinner कुछ और की बॉलिंग भी डाल सकता है ये प्लेयर। उसके बाद हमारे पास इंडिया की तरफ से Axar Patel, lefty batsman, left arm orthodox spinner है, रिसेंट फॉर्म दो विकेट दस रन दो विकेट सैंतालीस रन एक विकेट दस रन तीन विकेट, लास्ट के चार पांच के हर मैचों में विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड के अंदर चौबीस का एवरेज है, सात मैचों में पिचानवे रन बना के और बारह मैचों में अठारह विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर दो मैचों में अड़सठ रन चौंतीस का एवरेज और दो विकेट है। ये प्लेयर सेफ है और इस प्लेयर को आप रिस्क लेके कप्तान वाइस कप्तान भी बना सकते हो। उसके बाद इंडिया की तरफ से है Washington Sundar, lefty batsman, right arm off break spinner है, छियालीस परसेंट सिलेक्शन है, रिसेंट फॉर्म पच्चीस रन दो विकेट एक रन एक विकेट एक विकेट तीन विकेट, डिसेंट रिसेंट फॉर्म है। ये प्लेयर भी सेफ है, इसको मैं टीम में लेके चलूंगा, अगर खेलेगा तो सात से आठ ओवर की बॉलिंग भी करेगा। उसके बाद इंडिया की तरफ से Kuldeep Yadav, left arm chinaman spinner है, रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो जीरो विकेट तीन विकेट दो विकेट तीन विकेट दो विकेट, सतासी परसेंट सिलेक्शन है। हेड टू हेड के अंदर ग्यारह मैचों में अठारह विकेट, इस ग्राउंड के ऊपर सात मैचों में चौदह विकेट, इस ग्राउंड के ऊपर दो विकेट पर मैच का एवरेज है। सेफ ऑप्शन है, टीम में रखना है, रिस्क लो तो कप्तानी वाइस कप्तानी भी दे सकते हो। उसके बाद इंडिया की तरफ से Arshdeep Singh, left arm medium pacer है, लास्ट के पांच छह मैच देखोगे हर मैच में इस प्लेयर ने विकेट निकाले, सेवेंटी टू परसेंट सिलेक्शन है। उसके बाद हमारे पास इंडिया की तरफ से Mohammed Siraj, right arm fast medium pacer है। देखो रिसेंट फॉर्म थोड़ी खराब है सिराज की, लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग चीज क्या पता है सिराज की, सिराज ने यहाँ पे श्रीलंका के खिलाफ छह वनडे मैचों में उन्नीस विकेट निकाले हैं, यानी तीन विकेट पर मैच का एवरेज है सिराज का श्रीलंका के खिलाफ। यानी सिराज श्रीलंका के खिलाफ काफी अच्छी रिकॉर्ड कैरी करता है। इस ग्राउंड के ऊपर तीन मैचों में सात विकेट है, चौदह परसेंट सिलेक्शन है, सिलेक्शन थोड़ा कम है, तो ग्रैंड लीग का आपके लिए एक ट्रम्प खिलाड़ी है ना, वो यहाँ पे आपको सिराज देखने को मिलने वाला है इस मैच के अंदर। अगर चलता है तो ऐसा चलेगा कि कप्तान वाइस कप्तान बन के निकलेगा डायरेक्ट, अगर चलेगा तो ये चीज ध्यान रखना।
उसके बाद इंडिया के बेंच वाले प्लेयर देख लेते हैं। श्रेयस अगर अय्यर अगर खेलेगा तो चार नंबर पे बैटिंग करने आएगा, सिलेक्शन थोड़ा कम देखने को मिलेगा, इंपॉर्टेंट रह सकता है। शिवम दुबे अगर खेलेगा तो lefty batsman, right arm medium pacer. Khaleel Ahmed और हर्षित राणा के इस मैच में खेलने के चांस थोड़े कम है, बाकी अगर खेले तो आप इनके रिसेंट रिकॉर्ड देख सकते हो। तो ये आपको टीम इंडिया के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब देखो दोस्तों हम श्रीलंका की Playing XI देख लेते हैं। देखो दोस्तों ये पॉसिबल Playing XI है। श्रीलंका की तरफ से आपको बता दूं पथिराना ना वो रूल्ड आउट हो गए हैं ओडीआई सीरीज से, तो हो सकता है इस मैच में आपको ना खेलते हुए देखने को मिले। श्रीलंका की तरफ से कुशल मेंडिस और पथुम निशांका का ओपनर, तीन नंबर पे आपको कायमांदू मेंडिस बैटिंग करता हुआ दिख सकता है। ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। मिडिल ऑर्डर की अगर हम बात करें तो सदीरा समरविक्रमा, चरित असलांका, जनित लियालागे और वेनिंदु हसरंगा तक बैटिंग कर सकते हैं। दुनित वेलालागे भी बैटिंग कर सकता है। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो ईशान मलिंगा, असिता फर्नांडो, तीक्ष्णा, दुनित वेलालागे, वेनिंदु हसरंगा, पांच बॉलर ये, और छठा बॉलिंग ऑप्शन आपको कायमांदू मेंडिस इनकी तरफ से बॉलिंग करता हुआ दिख सकता है। देखो दोस्तों लास्ट ईयर 2023 के एशिया कप के अंदर इंडिया और श्रीलंका की टीम ने दो मैच खेले थे, एक लीग वाला मैच था और एक मैच था फाइनल मैच। फाइनल मैच का मैंने आपको अभी रिकॉर्ड बताया कि इंडिया ने वन साइडेड वो मैच विन किया था जिसके अंदर सिराज चमका था और इंडिया ने 50 रनों पे ऑल आउट कर दिया था श्रीलंका को। लेकिन उससे पहले एक लीग वाला मैच खेला गया था जिसके अंदर इंडिया ने पहले बैटिंग की थी और उस मैच में श्रीलंका की तरफ से दुनित वेलालगे और यहाँ पे चरित असलंका ने बॉलिंग की। एक ने तीन चार विकेट निकाले, दूसरे ने भी तीन चार विकेट निकाले और दुनित वेलालगे फैंटेसी के अंदर कप्तान बने और वाइस कप्तान बने थे यहाँ पे चरित असलंका। और उस मैच में अगर मैं आपको बताऊं ना तो उस वीडियो में मैंने आपको बताया था और उस मैच के अंदर मेरी जो पर्सनल ग्रैंड लीग की रैंक थी ना वो थी अट्ठावन रैंक, और मैं हारा सिर्फ एक चीज की वजह से कि मेरी टीम के अंदर उस मैच के अंदर जसप्रीत बुमराह नहीं था। अगर जसप्रीत बुमराह मेरी टीम में उस मैच में होता तो मैं लगभग तीन करोड़ के आसपास उस मैच में विन कर सकता था। वो प्रूफ मैंने आपको Telegram पे भी दिया, अगर आप देखना चाहते हो तो Telegram का लिंक उस पर क्लिक करके देख सकते हो। यानी यहाँ पे दुनित वेलालगे तो इंपॉर्टेंट आपको देखने को मिल सकता है अगर पिच के अंदर थोड़ी बहुत स्पिनर को मदद होती है तो। उसके अलावा आप इनका बॉलिंग सीन देख लेते हो। असिता फर्नांडो, मथीसा महेश तीक्ष्णा और ईशान मलिंगा हो सकता है स्टार्टिंग में बॉलिंग करना है। असिता फर्नांडो, हसरंगा और ईशान मलिंगा हो सकता है डेथ में बॉलिंग करने आए। बाकी टॉस होने के बाद मैं आपको बता दूंगा कौन स्टार्टिंग में और कौन डेथ में बॉलिंग करने आएगा। बाकी हाई चांस इनकी तरफ से आपको यही Playing XI देखने को मिलेगी। अब इनके प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। सबसे पहला नाम Kusal Mendis, righty batsman, 72% selection, wicket keeping करेगा। रिसेंट फॉर्म तिरालीस दस पैंतालीस बहत्तर एक सौ पांच, हेड टू हेड के अंदर अठारह का एवरेज, इस ग्राउंड के ऊपर पचास का एवरेज, इस ग्राउंड के ऊपर डिसेंट एवरेज कैरी करता है, लेकिन थोड़ा सा मोहम्मद सिराज से खतरा रह सकता है। दूसरा player Pathum Nissanka, righty batsman, बहत्तर परसेंट सिलेक्शन, रिसेंट फॉर्म छब्बीस बत्तीस सेवेंटी नाइन जीरो अठारह, हेड टू हेड के अंदर बीस का एवरेज, इस ग्राउंड के ऊपर आपको तैंतीस का एवरेज देखने को मिलने वाला है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Kamindu Mendis, lefty batsman, off break spinner, तेईस परसेंट सिलेक्शन। ये खिलाड़ी आपका ग्रैंड लीग में ट्रंप रह सकता है कायमांदू मेंडिस, क्योंकि इसका एक प्लस पॉइंट ये है कि ये प्लेयर बैटिंग करने के साथ साथ ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी डाल सकता है और कभी कभार विराट कोहली जैसे बड़ा प्लेयर है ना वो भी ऑफ ब्रेक बॉलिंग के सामने फंस सकता है। चीज ध्यान रखना। हेड टू हेड के अंदर अगर हम बात करें तो कोई मैच नहीं खेला, इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में सोलह रन है।
उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से है सदीरा समरविक्रमा, राइटी बैट्समैन, ये टेक्निकल प्लेयर है सदीरा समरविक्रमा। इतना सात बासठ छह पंद्रह सात है, हेड टू हेड में पंद्रह का एवरेज, इस ग्राउंड के ऊपर उनतालीस का एवरेज है। टेक्निकल प्लेयर है, मात्र सोलह परसेंट सिलेक्शन है, यानी कायमांदू मेंडिस और समर विक्रमा में से कोई एक या दो प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग में डिफरेंशियल निकल के आ सकते हैं। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से चरित असलंका लेफ्टी बैट्समैन, मात्र आठ परसेंट सिलेक्शन है। देखो चरित असलंका का रिकॉर्ड तो थोड़ा खराब है, लेकिन इस ग्राउंड के ऊपर उनचास का एवरेज है और पांच विकेट है, और ये प्लेयर है ना आपको बॉलिंग करता हुआ दिख सकता है एक आधे ओवर की, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो इसे ध्यान रखना। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Janith Liyanage, right batsman, medium pace bowling भी कर लेता है। रिसेंट फॉर्म पांच रन जीरो विकेट, तेरह रन एक विकेट, सात रन जीरो विकेट। इस ग्राउंड के ऊपर साठ का एवरेज और एक विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर जनित लियालागे का रिकॉर्ड भी आपको अच्छा देखने को मिल रहा है, ये चीज आप देख के चलिएगा। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Wanindu Hasaranga, right batsman, leg break spinner, अठासी परसेंट सिलेक्शन, सेफ ऑप्शन है, टीम में रखूंगा। तीन रन दो विकेट, एक विकेट, पांच रन एक विकेट, रिसेंट फॉर्म है। हेड टू हेड में ग्यारह का एवरेज और चार विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर तेरह का एवरेज और सत्रह विकेट है, काफी डिसेंट रिकॉर्ड कैरी करता है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Dunith Wellalage, lefty batsman, left arm orthodox spinner, मात्र चार परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंट फॉर्म अट्ठाईस रन जीरो विकेट, ग्यारह रन दो विकेट, दो विकेट। हेड टू हेड के अंदर इक्कीस का बैटिंग से एवरेज और पांच विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर पंद्रह का बैटिंग से एवरेज और बारह विकेट है। ये प्लेयर को भी मैं मेरी टीम में लेके चल सकता हूँ। ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग का दूसरा ट्रंप रहेगा, एक सिराज दूसरा दुनित वेलालगे, आपको ग्रैंड लीग का ट्रंप देखने को मिल सकता है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Maheesh Theekshana, off break spinner, इक्यावन परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंट फॉर्म तीन विकेट एक विकेट, उसके बाद zero zero wicket. Head to head में दो मैचों में एक विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर नौ मैचों में सत्रह विकेट है, यानी इस ग्राउंड के ऊपर लगभग लगभग आप मान के चलो दो विकेट पर मैच का एवरेज है। उसके बाद Asitha Fernando, right arm fast medium pacer, मात्र दो परसेंट सिलेक्शन। अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो असिता फर्नांडो आपके लिए इंपॉर्टेंट निकल के आ सकते हैं। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Eshan Malinga, right arm fast medium pacer, recent form Eshan Malinga काफी कमाल की है, एक विकेट, पांच विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट। लास्ट के पांच मैचों में आप एक मैच छोड़ दो, हर मैच विकेट निकालनी है, और ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल रह सकता है। लिस्ट के सात मैचों में बारह विकेट है। अगर असिता फर्नांडो नहीं खेलेगा तो उसकी जगह कौन खेल सकता है, उसकी जगह आपको इनकी तरफ से खेलता हुआ दिख सकता है Chamika Karunaratne, right batsman, right arm medium pacer, ये प्लेयर आपको खेलता हुआ दिख सकता है, क्योंकि दिलशान मधुसना का तो रूल्ड आउट है, वो नहीं खेलेगा। अकीला धनंजय खेलता तो ऑफ ब्रेक स्पिनर है। उसके बाद निशान मधुसना का राइट बैट्समैन तो एक एक्स्ट्रा बॉलर खेलेगा, तो चमाइका करुणारत्ने आपको खेलता हुआ दिख सकता है। तो ये आपको श्रीलंका के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिलता है। अब देखो दोस्तों, हम टीम की बात कर लेते हैं। टीम की बात करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो मेरी फाइनल स्पोर्ट्स बाजी की टीम होगी ना, वो मैं आपको Telegram पे दे दूंगा, स्मॉल लीग की टीम। अगर आप दो मेंबर तीन मेंबर लीग खेलते हो ना, तो स्पोर्ट्स बाजी आज से डाउनलोड कर लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले comment में लिंक। अब ये जो टीम है ना, ये है एक डेमो टीम, क्योंकि इस मैच के अंदर जो टीम बनेगी ना, वो चीज डिसाइड करेगी कि इंडिया पहले बैटिंग कर रही है तो आपकी अलग टीम बनेगी, और इंडिया अगर पहले बॉलिंग कर रही है तो आपकी अलग टीम बनेगी। अब टॉस होगा उसके बाद ही पता चलेगा ना कि इंडिया पहले बैटिंग कर रही है या पहले बॉलिंग कर रही है, तो अलग टीम बनेगी। इस वजह से Telegram में आपसे ज्वाइन कर लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहले comment में लिंक है, क्योंकि वहां पे आपको फाइनल टीम मिलेगी। अब मैंने आपको एक डेमो टीम दे दी आपको दिखाने के लिए, जिसमें विकेट कीपर में राहुल है, बैटिंग में रोहित, विराट और गिल है। ऑलराउंडर में हसरंगा, अक्षर और सुंदर है। बॉलिंग में कुलदीप, तीक्ष्णा, अर्शदीप और सिराज है। कप्तानी वाइस कप्तानी का ऑप्शन विराट कोहली अच्छा ऑप्शन है, अक्षर पटेल अच्छा ऑप्शन है, हसरंगा अच्छा ऑप्शन है और रोहित भी अच्छा ऑप्शन है। ये चार है, इनमें से आप किसी को रोटेट कर सकते हो। उसके अलावा अगर आप ग्रैंड लीग में ज्यादा रिस्क लेने के मूड में हो तो सिराज का रिकॉर्ड आउटस्टैंडिंग है श्रीलंका के खिलाफ। आपको पता होगा 2023 का जो वनडे वर्ल्ड कप हुआ था वानखेड़े के अंदर मैच था, उसके अंदर भी सिराज चमका था। 2023 का जो 17 सितंबर 2023 का एशिया कप का फाइनल था उसके अंदर भी सिराज चमका था श्रीलंका के खिलाफ। तो इस प्लेयर का रिकॉर्ड थोड़ा रिसेंट, ये चीज देख के चलिएगा। बाकी डेमो टीम है, फाइनल Telegram पे मिलेगी। हाँ एक चीज है, पिच को देख के ये हमें सिराज के ऊपर कॉल लेनी है। अगर पिच ड्राई होती है, स्पिनर को मदद होती है, उस केस के अंदर हो सकता है सिराज इतना अच्छा परफॉर्मेंस ना कर पाए। तो फाइनल Pitch Report भी आपको Telegram पे मिलेगी, तो पिच को देख के हमें सिराज के ऊपर कॉल लेनी है। तो देखो दोस्तों, ये मेरी तरफ से थे इंडिया और श्रीलंका के बीच होने वाले मैच की प्रिडिक्शन। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और एक चीज याद रख लेना, इस खेल के अंदर वित्तीय जोखिम है, आदत लग सकती है, सोच समझ के इन्वेस्टमेंट कीजिएगा, जितना आप अपने हिसाब से इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। धन्यवाद।